Hello student, welcome to botany after class. Mjpru Rohilkhand University की सारी अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिल जाए और आप किसी भी जानकारी से वंचित ना रहें। तो बड़ा अपडेट है mjpru Rohilkhand University का ऑफिशियल साइट पे कि देख लीजिए आप, आपके एग्जाम फॉर्म भरते ही भरते आपकी एग्जाम डेट भी आ गई। तो फाइनली मैंने बताया था आपको एमए वालों को कि सेकंड सेमेस्टर का जो एमए का रिजल्ट आया था उसके जस्ट बाद mjpru Rohilkhand University ने एग्जामिनेशन फॉर्म जारी कर दिए थे। उस फॉर्म को भरने का लास्ट डेट फिर से एक्सटेंड हो गया एंड लास्ट डेट एक्सटेंड हो रहा है, उसके साथ ही mjpru Rohilkhand University ने डेट शेड्यूल भी जारी कर दिया। परीक्षा कार्यक्रम जारी हो गया एमए वालों का, MA MSc MCom second semester के जो बच्चे एग्जाम देंगे इस बार भी एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे थे, उनका अभी तक समझ लो एग्जामिनेशन फॉर्म कंप्लीट नहीं हो पाया। अभी फिर से डेट एक्सटेंड कर दी गई है और कुछ लोगों के तो रिजल्ट ही नहीं आए। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए तीन नोटिस आए हैं, बड़े नोटिस। देखिए यहाँ पे पीजी प्रोफेशनल इंपोर्ट, यहाँ पे इंप्रूवमेंट का एग्जाम शेड्यूल जारी हुआ, यहाँ पे मेन एग्जाम इंप्रूवमेंट का शेड्यूल जारी हुआ है और उसके बाद में MA MSc MCom के इवन सेमेस्टर के mjpru Rohilkhand University ने शेड्यूल जारी कर दिया है। तो पहले हम दिखाएंगे आपको मेन एग्जाम शेड्यूल जो अभी MA,MSc का है, उसके बाद में पीजी का इंप्रूवमेंट भी दिखाएंगे। तो पीजी का ये देख लीजिए एग्जामिनेशन शेड्यूल mjpru Rohilkhand University की ऑफिशियल साइट से दिखा रहा हूँ। तो 30 अक्टूबर, यहाँ देख लीजिए आप, ये मंडे को 30 अक्टूबर एमएससी का पहला पेपर है फिजिक्स का। तो यहाँ पे देखिए आप 3 बजे से 6 बजे का टाइम है, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप स्पष्ट देख लीजिए। यहाँ पे पूरा आप जूम करके अपना देख लीजिए कि कौन सा पेपर आपका है और मार्क कर लीजिए। हो सकता है इसकी डेट में कुछ भी परिवर्तन हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसमें ज़्यादा परिवर्तन होगा, क्योंकि ये सब कुछ एकदम मुझे लगता है सही दिया गया है इसमें। और लेकिन फिर भी आप देखते ही हैं कि हर बार mjpru Rohilkhand University जब भी डेट शेड्यूल जारी करती है तो उसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन होता है। तो वो बात बात की है कि उसमें परिवर्तन कितना होता है, कौन सा पेपर हटेगा। लेकिन अभी फाइनली आप यही मान लीजिए कि 30 तारीख से आपके पेपर हैं। तो ऐसे ही ये बीए बीएससी वालों को भी होगा। मुझे बता रहा हूं मैं 100% कि जैसे ही अभी एग्जाम का रिजल्ट आएगा ना, उसके जस्ट बाद एग्जामिनेशन फॉर्म, उसके जस्ट बाद ही आपका कि एग्जाम का तैयारी कर लीजिए। तो ये फास्ट मैंने आपको पहले ही बोला था। तो लास्ट टाइम की जो वीडियो थी, बच्चे लोग कह रहे थे, कुछ कह रहे थे इतनी जल्दी अभी एमए के फॉर्म भी नहीं आए और आप कह रहे हैं कि अभी एग्जाम भी होंगे। तो अब आप देख लीजिए कि अब क्या कह रहा है mjpru Rohilkhand University, ठीक है। और वो भी मैंने नोटिस दिखाया था आपको, वो भी ऑफिशियल था। तो आप लोग जब बात नहीं मानते, लेकिन अब बाद में आप कहेंगे कि हाँ सर ऐसा हो गया। तो एग्जामिनेशन फॉर्म अभी तक एक्सटेंड हुई है, फिर से डेट कल ही डेट एक्सटेंड हुई है, आप देख सकते हैं mjpru Rohilkhand University की ऑफिशियल साइट पर जाके फिर से डेट एक्सटेंड हुई, लेकिन फिर से ये देखिए एग्जामिनेशन का यहाँ पे शेड्यूल भी जारी कर दिया। अब मैं दिखाता हूँ ये इंप्रूवमेंट वाला, तो ये देख लीजिए इंप्रूवमेंट का भी एक यहाँ पे ये शेड्यूल है। तो अब इंप्रूवमेंट में जो बच्चे दे रहे थे एग्जाम वो भी देख लीजिए। अब ये देखिए प्रोफेशनल वाला भी दिखा देता हूँ, ये प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, देखिए ईयरली प्रोफेशनल, इनका भी डेट शीट जारी कर दिया गया है mjpru Rohilkhand University के ऑफिशियल साइट पे। और तीनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो भी आप, जो भी आपको एग्जाम देना है, मतलब चाहे मेन एग्जाम हो या मेन एग्जाम का प्रोफेशनल, ईयरली वालों का प्रोफेशनल, प्रोफेशनल हो या फिर ईयरली वालों के जो आपके इंप्रूवमेंट एग्जाम हो, वो वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you for watching student, thank you for comment, thank you for support.